नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, वीडियो में बात करेंगे ESIC भर्ती परीक्षा 2021 के बारे में। बहुत सारी जानकारियां जो है निकल कर आ रही है। कल ही जो ताज़ा कुछ अपडेट हमको मिली है तो वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचा रहे हैं। ऐसा कोई भी चैनल आपको पूरी ए टू जेड जानकारी नहीं देगा। तो ऐसे ही ऑल इंडिया की किसी भी वैकेंसी की कोई भी न्यूज़ यदि आप पहले पाना चाहते हो, सबसे पहले पाना चाहते हो, एक कदम आगे रहना चाहते हो, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें। साथ ही साथ ऑल इंडिया की किसी भी वैकेंसी की कोई भी आप तैयारी करना चाहते हो तो हमारा एक नया चैनल पीजे एग्जाम गाइड, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में बात करेंगे परीक्षा कब होगी ESIC की, नंबर एक बात। नंबर दो बात, इसमें कितने जो है पद रहने वाले, कितनी पोस्टें रहेगी। नंबर तीन बात, इसकी सैलरी कितनी रहती है। देखें ए टू जेड जानकारी एक ही वीडियो में, तो ऐसा यूनिक वीडियो हम ही आपको देंगे और कोई नहीं देगा। चलिए शुरू करते हैं। ESIC alwar staff nurse recruitment 2021, जैसा जो अलवर की वैकेंसी है वैसी ही पटना की वैकेंसी है, तो सेम टू सेम है उसमें भी, उसके नोटिफिकेशन में भी। तो आप इसको अलवर वाली को देखें। द ESIC यानी कि employment state insurance corporation has announced the recruitment upcoming 247 nursing personnel staff nurse jobs. ठीक है, यानी कि ये जो ESIC अलवर है वो दो सौ सैंतालीस पदों पर स्टाफ नर्स की वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर रही है। Notification form on staff nurse 160 post, staff nurse की 160 पोस्ट, नर्सिंग सिस्टर की 69 पोस्ट, असिस्टेंट नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की 15 पोस्टें हैं, डिप्टी नर्स डिप्टी नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की 2 पोस्ट और नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की 1 पोस्ट रहेगी। ठीक है, ये जो है the eligible candidate who waiting for long time Alwar staff nurse vacancy, those candidate can submit and apply ESIC Alwar staff nurse vacancy online application form 2021। ठीक है, यानी कि जो अभ्यर्थी इसके लिए काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे, ESIC की वैकेंसी का बहुत लंबे टाइम से इंतज़ार था, क्योंकि ये एक शानदार वैकेंसी है। ऑल इंडिया में नर्सिंग की वैकेंसियों में इस वैकेंसी को जो है काफ़ी टॉप स्थान पर माना जाता है। इसकी सैलरी भी शानदार रहती है, कितनी रहेगी वो आप मैं वीडियो अंत में ज़रूर बताऊंगा। आगे देखते हैं ESIC Alwar staff nurse recruitment 2021 official notification not announced here. This is a section and release of 247 staff nurse post will be announced on February या फिर मार्च 2021। यानी कि ESIC का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो इसी महीने फरवरी या मार्च में जो है, इस महीने फरवरी में या अगले महीने मार्च में जो है जारी हो जाएगा, 100% जारी हो जाएगा। जैसे ही जारी होगा हम आपको बता देंगे। लेकिन ESIC में बहुत सारी चीज़ें होती है, उनके बारे में इस वीडियो में अपन देखेंगे। आगे जो है कुछ इंपॉर्टेंट डेट है, date of official notification announce, यानी ऑफिशियल नोटिफिकेशन अनाउंस कब होगा, फरवरी 2021 में। स्टार्टिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन फरवरी 2021, यानी इसी महीने जो है आपका फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होंगे हम आपके पास जो है सबसे पहले वीडियो लेकर हाजिर हो जाएंगे। इसके लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।
Closing date of submission March 2021 में रहेगी, यानी कि लास्ट डेट जो है फॉर्म भरने की वो मार्च 2021 में रहेगी। एप्लीकेशन फीस की बात करें, सबमिट लास्ट डेट मार्च 2021। एडमिट कार्ड जो है वो अप्रैल 2021 में आपके आ जाएगा इसका। फिर रिटर्न एग्जाम है वो भी अप्रैल 2021 में, बहुत ही जल्दी जल्दी से इसका प्रोसेस होने वाला है। और final merit list and result announce date होगी मई 2021, यानी कि मई 2021 में आप जो है स्टाफ नर्स के रूप में आप अलवर ईएसआईसी में पदोन्नत होंगे, ये जो है ईएसआईसी ने जानकारी दी है। आगे रिक्रूटमेंट डिपार्टमेंट कौन सा है, ESIC employment state insurance corporation. Number of vacancies की बात करें तो 247 नर्स वैकेंसी है, यानी दो सौ सैंतालीस स्टाफ नर्स की वैकेंसी है। साथ ही साथ पोस्टों की बात करें तो स्टाफ नर्स होंगे इसमें, नर्सिंग सिस्टर होंगी, असिस्टेंट नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट भी होंगे, डिप्टी नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट होंगे, डीएनएस, और जो है नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपके लिए अब जो आ रही है वो है इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। BSc nursing, ANM, GNM nursing and other relevant course. ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म अनाउंस जो है बहुत जल्दी फरवरी में मैंने आपको बता दिया, लेकिन एप्लीकेशन का जो मोड रहेगा वो रहेगा online application only. Closing date March 2021 और नेशनैलिटी की बात करें तो only Indian candidate can apply. Post की डिटेल के बारे में बात करें तो 160 पोस्ट नर्सिंग सिस्टर की है, 69 पोस्ट नर्सिंग असिस्टेंट जो है, सॉरी 160 है जो स्टाफ नर्स की, नर्सिंग सिस्टर की 69 पोस्ट, नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट 15, डिप्टी नर्सिंग 2 और पोस्ट एंड नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की है एक पोस्ट। ठीक है, नीचे बात करेंगे तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में BSc nursing pass with 50% marks और on from recognised board and university, या फिर GNM nursing diploma pass in medical recognised board. ठीक है, यानी कि आपके यदि बीएससी नर्सिंग करी हुई तो 50% आपके होने चाहिए, साथ ही साथ जीएनएम होगी तो इसके साथ एक साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया। एज लिमिट की बात करेंगे अपन तो एप्लीकेंट कैंडिडेट के age limit should be between 27 to 47। इसका आप करेक्शन करें, ये जो है गलत डेट मतलब छाप दी गई है। इसमें 21 से सैंतालीस रहता है एज लिमिट का क्राइटेरिया, क्योंकि 21 साल से सैंतालीस साल के बीच में यदि आप है तो इसमें फॉर्म भर पाएंगे। Post for all category candidate जो भी है, जनरल, एससी, एसटी सबके लिए 21 से सैंतालीस रहेगा। अब बात करेंगे अपन सैलरी एंड पे स्केल, यानी कि सैलरी और पे स्केल की बात करें तो स्टाफ नर्स का जो सैलरी रहने वाले वो रहेगी लेवल सेवन्थ की। लेवल सेवन्थ की बहुत ही हाई सैलरी होती है, बहुत ही शानदार सैलरी होती है, सेकेंडरी टीचर के बराबर होती है। नर्सिंग सिस्टर की बात करें तो लेवल एट उससे थोड़ी ज़्यादा रहेगी। असिस्टेंट नर्सिंग की, असिस्टेंट नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की बात करें तो लेवल टेन की रहेगी। डिप्टी नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की बात करें level ten and nursing superintendent की बात करें तो लेवल इलेवन, यानी नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की सर्वाधिक सैलरी इसमें रहेगी। साथ ही साथ स्टाफ नर्स में भी बहुत ही शानदार वैकेंसी जो है ये, इसका लगभग आप मान के चलिए कि सेवेंटी थाउजेंड यानी सत्तर हज़ार के भी ऊपर की सैलरी आपकी इसमें रहेगी।
ये मान के चलिए कि लेवल सेवन में। तो बहुत ही शानदार आपके लिए ये एक कह सकते हैं अपॉर्चुनिटी है जो इसमें ऑल इंडिया का कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, लेकिन वो इंडियन उसकी नेशनैलिटी होनी चाहिए। साथ ही साथ इस वैकेंसी के बारे में हम जो है इसके ESIC के पुराने पेपर भी हल करवा रहे हैं इस चैनल पर ही। तो दो पेपर हमने 2016 के और 19 के डाल रखे हैं, वो भी आप जाके देखें ताकि आपको पता चल सके कि ESIC में एक्चुअली पेपर आते कैसे हैं। साथ ही साथ आपको पेपर का लेवल का भी पता चलेगा। हम जो है बहुत सारी क्विज भी करवा रहे हैं कम जो कम्युनिटी बॉक्स है अपना कम्युनिटी टैब, उसमें तो उसमें भी जाके आप समय समय पर बिल्कुल वोट करते रहे। साथ ही साथ चैनल पर यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें। इसके दो फायदे हैं। पहला है ये कि हम जैसे भी आपके लिए ऑल इंडिया की किसी भी वैकेंसी की न्यूज़ सबसे पहले लाते हैं तो आपको जो जैसे ही कोई वीडियो हम अपलोड करेंगे तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी यदि आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो। दूसरा फ़ायदा ये है कि यदि आप सब्सक्राइब करते हो तो हमें ये पता लगता है कि हम जो मेहनत कर रहे हैं आपके लिए वो जो है बेकार नहीं जा रही है, वो जो है बिल्कुल फलीभूत हो रही है। मतलब हमें इससे कि और एनर्जी मिलती है, मोटिवेशन मिलता है और ज़्यादा एनर्जी के साथ काम करने का। तो साथियों आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें। और नया चैनल जो है उस पर ऑल इंडिया की कोई भी वैकेंसी की तैयारी करवाई जा रही है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीजे एग्जाम गाइड के नाम चैनल है, उसको भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.